नमस्कार दोस्तों, सवदेशी चिकिच्चिया में आपका स्वागत है तो दोस्तों, आज हम एक विश्य पर चर्चा करने जा रहे हैं कि बहुत सारे लोग मानते हैं कि जो हमारी नेचरोपेथ है या फिर जो अईरवेदिक चिकिच्चिया पत्ती है वो इस अंग्रेजी मोटरन चिकिच्चिया पत्ती से धीरे काम करती है जबकि यह बात बिल्कुल गलत है दूसरी बात बहुत सारे लोग अंग्रेजी पत्ती को अच्छा मानते हैं और इसको हीन द्रस्टी से देखते हैं लेकिन यदि हम दोनों की तुलना करने पर आएं तो एक बात आप लोग सोच कर देखिए कि दुनिया में ऐसी कोई भी पत्ती नहीं है जो की हमें यह सिखाए कि बिमार ही नहीं होना क्योंकि जो भी बाकी जो हमारी इंडिया की जो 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 किच्छा पत्तियां है क्योंकि इनमें सारे में जो रहना कैसे है खाना पीना सारे दंग दिन चरिया कैसी रखने हमको रितू चरिया के कैसी होनी चाहिए कब उठना चाहिए कब सोना चाहिए क्या खाना चाहिए क्या पैरना चाहिए पितलब complete जीवन के बारे में ये हमें बताते हैं और यदि हम बाकी चिकिच्यापतियों पर जान लो modern चिकिच्यापति उसकी तरफ अगर जाएं तो वो कहती है कि पहले बिमार पड़ो उसके बाद में हम इलाज करेंगे और हमारी चिकिच्यापति कहती है कि बिमार ही मत पड़ो इलाज से बहतर है कि बिमार ही मत पड़ो कि इलाज लेने की जरूरत ही नहीं पड़े और बाकी अगर हम उसमें जाएं तो उसमें ऐसी कोई भी मेडिशन नहीं होगी जो की पहले लिजास के बिमार से बचने के लिए जबकि इसमें तो हमें मेडिशन लेने की जरूरत भी नहीं है अगर हम जो नियम बताए गए है जो वो थोड़े से नियम है अगर उनको 50% क्या 25% भी अगर हम उन नियमों को फोलो कर लें तो हम जिंदगी बर कभी भी बीमार नहीं होंगे छोटी मोटी बीमारी भी हमें खासी जुखामखार ये भी हमें जल्दी से नहीं होगा और दूसरी बात जो लोग ये कहते हैं कि यह है चिकिछ्या पत्ती देमी है बहुँ एक बात देखो शुगर ले लो बीपी ले लो हर्ट की प्रेशानी ले लो या फिर और कोई भी ऐसी जो कैंसर ले लो इन जो बड़ी बीमारियां है तो इनको अंग्रेजी चिकिछ्या पत्ती में क्या इनकी कोई चिकिछ्या है क्या ऐसे कोई पेशेंट आपने देखा है जो की सुगर की मेडिशन ले रहा हूँ उनकी दवाईयां बंध हो गई हो वो कहते हैं कि जिन्दगी बरखानी पड़ेंगी बीपी का पेशेंट आपने देखा है किड्नी डाइलेशिस का पेशेंट आपने देखा है जिसकी डाइलेशिस बंध करा दी हो इनों ने दूसरी बात यदि हम हमारी चिकिछया पत्ती नैचर उपेथि आईरवेद पर चलें तो यह हो सकता है मान लो नैचर उपेथि पर हम चलें तो विपी सुगर की जो हम विशरूप जी की जो डाइट डियाईपी डाइट जो देते हैं उसमें तो लगबाग तीन दिन साथ दिन महीने बर में मेडिशन बंद हो जाती है अब सोच के देखो एक पूरी उमर की पूरी उमर बर मेडिशन आपको लेनी है और उससे दीरे दीरे उसके दवाईयां बढ़ती जाएंगी और वेक्ती और दूसरी बिमारियां भी उनके साथ उनके साइड एफेक्ट से आई जाएंगी और अगर इस पत्ती पर देखें तो आदमी की दवाईयां तिन-तिन दिनों में बंद हो जाती है सब्ते में बंद हो जाती है किसी की महीने में हो जाएंगी जादा करो तो दो-तिन महीने लगा लो अगर किसी को जादा ही परेशानी है 95-99% वेक्तियों की तो दोईया आराम से छुट जाती है चाहि को भी बिमारी क्यों नहों विपी हो सुगर हो हाट की बिमारी हो या फिर कैंसर हो बड़ी-बिमारी है मतलब खाने-फिने के द्वारा डाइट के द्वारा ही ठीक हो जाती है और थोड़ी बहुत यदि आयर्वेदी तो यह लेलो थोड़ बहुत नियम लेलो थोड़ बहुत अक्सरे साइज योग बगेरा कर लो पूरी सभी बिमारी आसानी से ठीक हो सकती है और दूसरी तरफ वो कहते हैं कि पूरी भी आप खुल जुकी है तो अगर उनके देखें क sacar यह सब्सक्राना पड़ता है किसी को दो दिन में किसी को तीन दिन में और यहां पर एक-एक दिन में वो कहते हैं, पैसेंट की तो पहले दिन ही डाइलिसिस बंद करा दी जाती है, या फिर मान लो 5 दिन, 7 दिन, 10 दिन में भी अगर डाइलिसिस बंद हो गई, तो इसमें नुकसान क्या है, और आगर मान लो कही लोग बताते हैं, कि बैस में रुप बार भी पढ़ता जाता और आगे भी उसको और भी सारी बिमारिया और कितना टाइम वो रह पाता उसके उपर दूसरी बात ठीक हो गया फिर उसको शिखा भी देते हैं सारी चीजे कि जरूरत नहीं कि उस्पिटल में जाके ही करो आप घर पर कर लो एक बार वहां पर सीखाओ फिर आप जब भी कभी हो थोड़ा बूद बिमार दूसरे घर के मान ले किसी ओर व्यक्ति कोई बिमार होता है तो इसको गर पर ही कर लो इतनी जिए वह पहले ही सिखा देते भाई आपको ऐसा करना है गर पर इसकी वेस्था पांद जार रुपर लगाकर इसकी वेस्था आपको हमारी जो भारत के चिक्ष्यापत्य उस पर आपको इस्वास करना होगा क्योंकि हमारी चिक्ष्यापत्या ही दुनिया में ऐसी हैं जो कि हमें शिखाते हैं कि बिमार ही मत पड़ो बिमार पड़ने ही नहीं देती यह बिमार पड़ने से रोक सकते हैं और कुछ नियम अपनाने से ही बाकी कोई चिकच्या-पत्य ऐसी नहीं है सभी कहते हैं कि पहले बिमार पड़ो फिर यह दवाइयां खाऊ फिर ٹھیک हो जाऊ ऑर ठीक होते भी नहीं है कुछ बिमारिया तो इन्हों ने कर रिख एकि यह भी इमारिया ठीक हो ही नहीं सकते और और चिक्ष्यापतित कहते हैं सभी भीमारिया जड़ से खतम हो सकती हैं तो दोस्तों यह को छोटा सा वीडियो हमने आपको जानकारी देने के लिए बता है क्योंकि कुछ लोगों को इसमें संदेय रहता है कि यह चीजे काम नहीं करती लंबा टाइम लगता है और जैसे मानलो बुखार पे ले लो जो आप जो हिनका हिट प्रोटोकॉल है मानलो पैरस्टतमल आपने गोली लिए कितने देर में तीक करेगी भई एक दो गन्टे लगा ये मानलो ठीक हो गया और उसका असर खतम होते ही दुबारा बुखार हो जाएगा और हिट प्रोटोकॉल में एक दो गंटे में आदे गंटे में ठीक हो जाता है, दो गंटे मान लो, वो दो गंटे बताते हैं, वैसे पेशेंट तो आदे गंटे एक गंटे में रिलेब मिल जाता है, ठीक हो जाता है, और वो बुखार दुबारा आता है, ठीक है, तो अगर सु मैं तो पूरी दैसे स्वास्थ हो सकते हों इस बारे में आप क्या राए है आप इस बारे झाल झाल